देश की प्रमुक कान निर्माता काम्प्री यानी महेंद्रा मूटर्स भारतिय बाजार में अपनी नए एक्सिवी यानी टू डबल सीरो को लॉंच करने के पूर्ण रूप से भारत में तयारिया कर चुकी है जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस सेवी की चर्चा भारतिय बाजार में काफी लंबे समय से चलती आ रही थी तता भारतिय बाजार में इस कार को काफी ज़्यादा पसंद भी किया जाता है क्योंकि ये कर मिड्स सेग्मेंट के हिसाब से माइक्रो एक्सीवी के दौरान भारत में रिजिबल प्राइस रेंज के चलते पहली बाजार लॉंच होने वाली है कंपनी इस कार को इसी साल यानि अक्तूबर में फाइनली आप सभी के लिए लॉंच करने वाली है अभी हाल ही में महिंद्रा ने अपनी एक्सीवी 7000 को लॉंच किया था जो कि भारत में कावी सुर्गया बटोर रही है अब फाइनली मार्किट में आने वाली आप सभी की चहेती कार यानि एक्सीवी 2.00 ये महिंद्रा की XCV500 से नीचे की पोजीशन में मार्किट में लाए जाएगी जो कि टीम BHP रेपोर्ट के फॉर्म द्वारा अपडेट करके भारत में डवलप की गई है सबसे खासपत ये कि महिंद्रा की XCV200 को MH महा प्लाटफॉर्म द्वारा संचालित किया जा रहा है जिस पे आई XCV700 को भी डिजाइन किया गया था जो कि Micro SUV की चलते इस कार को मजबूती के मामने में भारत में आनने SUV इस कारों से काफी मजबूत बनाने वाली है तो आज की वीडियो आप सबीक लिए काफी स्पेशल होने वाली है क्योंकि हम बात कर रहे हैं मार्किट में आने वाली XCV200 की स्पेसिकेशन और फाइनली लॉंचिंग डेट तता कीमत के बारे में तो वीडियो पूर्ण रूप से आन तक जरूर देखेगा कैसा होने वाला है भारती बाजार में महेंद्रा XCV200 का पूर्ण रूप से डिजाइन तो कार को टेस्टिंग के दोरान कई बार भारत में स्पार्ट भी किया जा चुका है कार में आगे की तरफ आप सभी को डीप टाउट LED DRLS ओप्शन देखने को मिलते हैं जो की महेंद्रा XCV300 की थोड़ी थोड़ी याद आप सभी को इस कार में दिला सकते है साथी साथ फरंट पे आप सभी के लिए प्रोजेक्ट DRLS ओप्शन के साथ हैट लेंस को संचालित किया गया है जो की वाके में इस कार को मस्कुलस लूप भारत में परदान कर रहा है जो की टाटा हैरियर से लेकर काई अन्य XCV's को ढूल चटाने के लिए पूर रूप से शमता रखती है इस कार के फरंट पे आप सभी के लिए बड़े रेटीना इस ग्रील आप्शन का इस्तमाल किया है इस कार को काफी खूब सूरती से डिजाइन किया गया है सबसे ज़्यादा खास पात है इस कार के अलॉइ विल जी हाँ जो मेरे फ्रेंट स्वी खरीदना काफी पसंद करते है ताथा मस्कुलेस लुक के दिवाने चलते वे इस कार को पूर्ण रूप से अपने ले खरीज सकते है जो कि वाक्यमी लुक के मामले में आप सभी के दिलों पर चाने वाली मार्किट में आने वाली मरुदी सुजुकी नहीं बलकि महेंदर की जबरदस माइक्रो एससीवी कार एकसीवी टू डबल जीरो के मामले में भारत में चर्चाय काफी लंबे समय से चलती आ रही थी तथा इस कार को एकसीवी सेवन डबल जीरो के बाद में लॉंच किया जाना था अब फाइनली वो वक्त आ चुका है जब आप इस कार को भारत की सड़कों पर देखने वाले है जी हाँ अगर इस जब दस फीचर्स वाली कार के कुछ फीचर्स की अपडेट की बात करे तो एकसीवी टू डबल जीरो को भारत ये बाजार में फाइव सीटर ओप्शन विकल्प के साथ लाए जाएगा अप्शन रूफ फील्ड और एक पैनरोमिक संडू रूफ आप्शन देखने को मिलता है साथी साथ मस्कुलस दिखने वाला बोनट आप्शन को संचालित किया गया है और इस कार में आप सभी को छोटा नहीं बलकि 7 इंच का बड़ा टच स्क्रीन इन्फू टीट्मेंट आप्शन देखने को मिलता है जो कि लेटेस्ट टेखनोलोजी एंडूइट आटो एप्टल कार प्ले सपूर्ट नेविकेशन सिस्टम वोईस कंट्रूल रिकमिनेशन सिस्टम द्वारा संचालित किया गया है इस कार के अंदर आप सभी को एमहा एप्लिकेशन का सपूर्ट मिलता है जिसके जड़ी आप इस कार के 6 फंक्शन को आप्टेफ वोईल द्वारा कनेक्ट करके एक्सीस कर सकते है साथी साथ इस कार के अंदर आप सभी को आटोमेटिक इस इवेंट्स के साथ टूपन जीरो पे आधारित प्यूरिफिकेशन सिस्टम आप्शन को भी मौईया करवाएगे है जोकि आज के टाइम में हम सभी के लिए काफी अच्छा बेनिफिट वाला आप्शन हो ले वाला है इस कार को साथ इसाथ सन रूफ की सुविदा भी मिलती है जोकि वाके में रिजिवल प्राइस रेंज की शल्ते कम्प्री ने आप सभी को इस कार के अंदर मौईया करवाई है इस कार में आप सभी को मर्टी फंक्शनल कलाइमेंट कंट्रोल के साथ स्टेरिंग मौउंटेन कंट्रोल और वेंटीलेशन के साथ वाइपर सीट में आप्शन देखने को मिलता है इस कार की सीटों को खास्तों पे लैदर फैबरिक द्वारा अपडेट करके रीडिजाइन किया गया है जिसके चलते आप सभी को ये कार अंदर से इंटीरियर के मामने प्रीमियम फील करवाने वाली है जो कि महेंगी कारों में एक जब और विस्परदान देता है इंजिन तथा पावर की बात करी जाए तो मार्किट पे महेंदरा XCV-20000-SCV को इंजिन विकल्प के द्वारा अपडेट करके BS6 मान को केतायद भारत में लाए जा रहा है जी हाँ, इस कार के अंदर कोई आप सभी कोच छोटा होटा नहीं बलकि 1.5 टीटर का 4 स्लेंडर टर्पो शार्ट पैट्रल इंजिन ओप्शन देखने को मिलता है जो कि भारत के सड़कों पर मैक्सिमम पावर आप सभी को जडेट कर पाने में शमतर रखता है जी हाँ, ये कार भारती बाजार की उपर खापट सड़कों पर आप सभी को 190 BSP के मैक्सिमम पावर के साथ 120 BSP का टॉक्शन डेट कर पाने में शमतर रखती है सबसे खास बत तो ये है कि इस कार को टर्पो चार्ज विकल्प आप्शन के दोवारा M हाँ, टेक्नोलोजी द्वारा लेस करके डिजाइन किया गया है जिसके चलते इस कार के इंजिन को पूंग रूप से मोटो द्वारा पावर जंडेट कर पाने में ये इंजिन शमचा रखता है जिसके मामने में ये कार आप सभी को प्रती लीडर में माइलेज के दोरान 28 से लिकर 31 कीवे का माइलेज पूंग बूप से मरदान करपाने में भी शमदा रखती है इतने जारा माइलेज के साथ इस कार को भारत में एक आम इंसान अफॉर्ट कर सकता है क्योंकि कीमत के मामने में इस कार को भारत में मौझूद अन्य एक्सिवी सकारों से काफी रिजिबल प्राइस सेंज के चलते तैय किया गया है वैसे तो महिंदर भारतिय बाजार में अपनी काफी ज़्यादा बोल्ट तथा मस्कुलस कारों के लिए जाने जाती है जो कि मजबूती के साथ-साथ फीचरस के मामने भारत की अन्य कंपनी को करी टकार मार्किट में देती है औह उन्मित की जारिए कि मार्किट में आने वली एक्सिवी टूटबल जीरो भी इने खाल्पों में खरी उतरने भारत के लिए होने वाली है क्योंकि वाक्य में ही हम सभी घरबार्तियों के लिए काफी benefit वाली बात हो सकती है Safety features की बात करी जाए तो पूंग भूप से आप सभी के लिए काफी good ने उसी स्कार के लिए होनी वाली है क्योंकि Mahindra पहली बदा चुकी है कि हम आने वाली अपनी XCV Tutable Zero में World Class Safety features को शामिल कर चुके है ज्योंकि वाक्य में आप सभी को लग्सरी कारों में फीचर सेफ्टी फीचर के तौर पे दिखाई देती है जी हाँ इसमें आप सभी को Automatic Parking और Land Change Adjust के साथ Lever 1 Auto Transmission Technology का इस्तमाल कंप्री में किया है ज्योंकि हाल ही में आप सभी को XCV700 में भी दिखाई ये कि खुबी देती है भारत में फिलाल ये Technology MG Gloucester Premium SCV में भी आप सभी को मार्किट में देखने को मिलती है Launch के बाद इस कार का सीधा वुकार का पूल गूप से Hyundai Alcazar MG Hector Plus तथा Tata की जबर्दस का टाइमलों से होने वाला है तथा इसमें HBX को भी कंप्री ने शामिल कर लिया है Safety Vitas के मार्में ग्लोबल NCP के दोहती इस कार को 5 के रिटिंग प्रवाइड की गुई है 360D ने बैक के आम राइए फिक्षिया लापिंग ट्रूस कंट्रोल जैसे अपडेट से तूफ फीचर्स के साथ मौईया करके इस कार को भारत में लाया जा रहा है जी हाँ लांचिंग तदा कीमत की बात करें तो पूर्ण रूप से अभी मीडिया रिपूर्स के मुदा भी खुलास होगा है कि भारत में इस कार को हम सभी के लिए अक्तूबर दक फाइनली लाउंच किया जा सकता है जो कि इस कार का फाइनली समेब बताय जा रहा है कीमत की बात करें तो मार्किट में इस कार को काई अन्य एक्सिविस के मुकाबले सड़ी तीन लाग रुपी से लेकर छे लाग रुपी के अंत्रकत एक शुरूम प्रैस के साथ मौया करवाएगा है अगर इस फ्रैस रेंज के तलते इस कार की कीमत दिश्यत तोर से यही रही तो वाकिय में ही ये कार नंबर वन बिखने के मामले में भारत को क्रॉस कर जाएगी तता इस कार का नियाद भी भारत के अलावा अन्य देशों में यहीं से इस्टार्ट हो सकता है जी हाँ जोब बस महिंद्रा XCV200 की प्रीबुकिंग आप सभी के लिए महिंद्रा ओफिशल इंडिया वेबसाइट पे इस्टार्ट की जा चुकी है अगर आप इस कार को काफी लंबे समय से बुख करने का प्लान बना रहे थी तता एक XCV का लेने का प्लान भी कर चुके थे तो आप सभी के लिए आने वाले समय में XCV200 एक काफी अच्छा बैटर विकल पॉफटन XCV सेग्मिन में होने वाला है तो प्री बुखिंग करने के लिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाईए अपना नाम तथा सिटी का नाम लिक्किया में कमेंट करिए वीडियो पसंद आए तो भीना लाइक करें बिलकुल मैं जीएगा मिलेगे अब नेक्स्ट इंट्रेस्टिंग अब कभी न्यू कारू की अबडेट्स के साथ इसी चैनल फेधन